वहाँ जो Jaiprakash Yantra है, Jaiprakash Yantra में हम देखते हैं सायन सूर्य के हिसाब से, यानी ट्वेंटी थर्ड सितंबर को लिब्रा साइन स्टार्ट हो गया, और वो हमें लग्न जो बताता है वो होता है दशम लग्न। जैसे मान लीजिए सुबह जब सूर्य उदय होगा तो वो हमको बताएगा जो मध्य में लग्न है वो कौन सा है। तो दशम लग्न तुला से कौन सा हो गया? तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन, मेष, वृष, मिथुन, कर्क। तो वो पहला कर्क लग्न बताएगा, और उसके लगभग दो घंटे के बाद फिर सिंह लग्न, तो वो मध्य लग्न बताता है। दोपहर को बारह बजे जब सूर्य मध्य में आएगा, मिड हेवन में, उस समय वो बताएगा तुला लग्न। और ये जो है ये निरयन सूर्य से बताता है, जो साढ़े तेईस अंश का अयन होता है, अयन का फर्क। तो इस कुंडली में हम क्या देखेंगे, जब सूर्य उदय हुआ है तो पूरब दिशा में कौन सा लग्न है। तो अब जैसे मान लीजिए आज हम देखते हैं तुला राशि चल रही है, और यहाँ पर ये शेड जो सामने पड़ रही है, देखो मैं पॉइंट कर रहा हूँ, ये शेड जैसे यहाँ से शुरू हुई, ये लाइन, इस लाइन को देखो, तो सुबह ये शेड वहाँ से स्टार्ट हुई। तो जैसे ये यहाँ से स्टार्ट हुई, यहाँ आप देखो इस लाइन पे ये लिखा हुआ है तुला लग्न राशि वाला, तो उस समय तुला लग्न शुरू हो गया। अब धीरे धीरे ये शेड उसी लाइन पे ही आगे बढ़ती जा रही है। देखो ये यहाँ पहुँची, ये क्रॉस हुआ, देखो ये क्रॉस बन गया, ये क्रॉस वाली लाइन पे ले लो, ये वृश्चिक लग्न शुरू हो गया, समझ गए। फिर शेड यहाँ से सीधी उसी में आगे चल रही है, वो थर्ड क्रॉस यहाँ आ गया। अब इस पे देखो ये ऊपर वो आ गया धनु लग्न लिखा हुआ ना, तो जैसे ही वो शेड यहाँ पहुँची थी तो धनु लग्न शुरू हो गया। अब यहीं से शेड और आगे बढ़ती जा रही है। अब जैसे इस जगह पहुँची तो इस लाइन में देखो वो आगे लिखा हुआ है, वो देखो ये लग्न का नाम सामने। तो ये इस प्रकार जैसे जैसे ये शेड उसी लाइन पर, इसी लाइन पर आगे चलती जाएगी, जो जो क्रॉस लाइन आती जाएँगी उनसे आपको इस तरफ ये लग्न का पता चलता रहेगा। तो यहाँ से हम दशम लग्न देखते हैं, और बीच में ये जो सर्किल है नीचे देखो, ये जो चक्र बने हुए हैं, ये zero, this is zero, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen, top to bottom divided in fifteen circles, पंद्रह सर्किल बने हुए हैं, एक सर्किल छः डिग्री का। अब जैसे ये देखो आप, ये यहाँ से आप काउंट कर सकते हैं, ये ऊपर टॉप जो है ये ज़ीरो डिग्री है, ये एक सर्किल छः डिग्री, ये बारह, ये अट्ठारह, अट्ठारह के बाद यहाँ चौबीस, यहाँ तीस, ये तैंतीस, हाफ हो गया ना, साढ़े छः सर्किल हो रहे हैं यहाँ से यहाँ तक, एक सर्किल छः डिग्री का, तैंतीस डिग्री। तो इस समय हम जयपुर में देखेंगे Right now sun is 33 degree above the horizon this moment in Jaipur. अब जैसे जैसे सूरज ऐसे नीचे आता रहेगा, ये छाया वहाँ से ऊपर चलती जाएगी, एक एक सर्किल क्रॉस होते होते छः डिग्री कम होता जाएगा और यहाँ सनसेट हो जाएगा ज़ीरो डिग्री पे। तो इनसे हम, जिसे हम कहते हैं एल्टीट्यूड एंगल ऑफ सन, वो भी हम यहाँ पता कर लेते हैं। एजीमुथ के लिए सीधी लाइनें यहाँ बनी हुई हैं। जयप्रकाश यंत्र में हम अभी चल रहे हैं, वहाँ हम इसको और विस्तार से देखेंगे।
बस इसमें से ये बता दीजिए कि अभी के टाइम में क्या लग्न चल रहा है।
ये आप देख रहे हैं ये लाइन तुला राशि वाली, ये जब यहाँ पहुँची थी, ये क्रॉस बना, देखो ये क्रॉस, देखो ये क्रॉस वाली लाइन कौन सी जा रही है, ये दिख रही है, क्या लिखा हुआ देखो, वो देखो कुंभ लग्न राशि वाला है, समझ गए। तो सूर्य वहाँ है तुला राशि में और ये उसकी लग्न की रेखा है, कुंभ लग्न इस समय चल रहा है। तो यानी इस समय जयपुर में पूरब दिशा में वहाँ पर कुंभ राशि स्थित है। तो आप ऐसे देख सकते हो सूरज अभी वहाँ है, तो आप मान लो तुला राशि अभी वहाँ है, तुला के आगे वृश्चिक, फिर धनु, फिर मकर और बिल्कुल नीचे इस समय कुंभ राशि, तीस तीस अंश की दूरी से, ठीक है। आइए अब हम लोग जयप्रकाश चल रहे हैं। जयप्रकाश यंत्र दो भागों में विभाजित किया गया है कि इसको अच्छी तरह देखने और समझने के लिए, इसकी गणना करने के लिए, कैलकुलेशन करने के लिए व्यक्ति इसके अंदर वहाँ नज़दीक जा सके, इसलिए इसको दो भागों में विभाजित करके बनाया गया है। तो बारी बारी से दोनों भाग काम करते हैं। एक घंटा के और एक घंटा खे, one hour A and one hour B, alternate function, बारी बारी से काम करते हैं। अब यहाँ देखिए, ये बीच में लोहे की प्लेट लटकी हुई है, आयरन डिस्क, देखिए ये रिंग लटकी हुई है और इसकी छाया देखो अभी वहाँ है सामने नीचे। तो जब इस रिंग की छाया यहाँ नीचे गैप में गिरी हुई है तो इस समय वो भाग कार्य कर रहा है, उधर आइए। अब यहाँ देखिए आप जयप्रकाश यंत्र में इस समय देखो मैं आपको इंडिकेट कर रहा हूँ, ये शेड वहाँ है इस रिंग की, बीच वाली रिंग की शेड वहाँ पर है। सुबह ये शेड इस तरफ से ऊपर से यहाँ से शुरू हुई, सारा दिन उसी लाइन पर इस प्रकार ये चलेगी।
ये है विषुवत रेखा, इक्वेटर लाइन। सायन सूर्य के हिसाब से सूरज तेईस सितंबर को इस पे आ जाता है। अभी देखो वो सूर्य है सामने, वो छाया। तेईस सितंबर को शेर इस लाइन पे आई और हर एक दिन थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ती हुई 22 अक्टूबर को यहाँ पहुँच जाएगी, वृश्चिक राशि शुरू हो जाएगी, फिर ऊपर जाएगी 22 नवंबर धनु राशि, 22 दिसंबर वहाँ मकर राशि। तो इस समय सूर्य जो है इस कैलेंडर के हिसाब से तुला राशि में है। फिर अब इसमें हम लग्न कैसे देखेंगे? तो वहाँ देखो आप सामने ये 12 बजे की लाइन है, ये लाइन देखो आप, ये जो लाइन है ये 12 बजे की है, ये मेरिडियन है, ये लाइन ये 12 बजे की है। तो सही 12 बजे आज सूर्य इस लाइन पे जैसे ही पहुंचा कुछ मिनट पहले, ये क्रॉस लाइन जो ऊपर जा रही है, यहाँ लिखा हुआ तुला मध्य लग्न, तो यहाँ से तुला लग्न शुरू हुआ। अब धीरे धीरे छाया आगे बढ़ी, अब देखो उसी लाइन में चल रही है और वैसी ही ये रेखा ऊपर की ओर जाती है, दूसरी आ गई इस रेखा पे, वहाँ देखो वो लिखा हुआ वृश्चिक मध्य लग्न, तो यहाँ से तुला लग्न हुआ, यहाँ से वृश्चिक लग्न शुरू हुआ और यहाँ पहुँच गए। अब देखो ये जो लाइन जा रही है, इस लाइन पे आगे लिखा हुआ है धनु मध्य लग्न, वो लिखा हुआ है, ये देखो ये लाइन जा रही है, दिख गई? देखो ये एग्जैक्टली इस समय ये परछाई वहाँ पहुँची है और ये बता रही है इस समय आकाश के बिल्कुल मध्य में यहाँ धनु राशि मौजूद है, धनु लग्न। अब ये धनु लग्न बता रहा है, फिर हमें ये देखना है कि धनु लग्न कितनी देर पहले शुरू हुआ है और इस धनु लग्न की अवधि कितनी होगी। हम ये कहते हैं, कहने में आता है कि 360 डिग्री 30 डिग्री का एक लग्न, 24 घंटे में 12 लग्न बदलते हैं और साधारण तरीके से कह दिया जाता है दो-दो घंटे में लग्न बदलता है। लेकिन ये सब एक्लिप्टिक बना हुआ है, तो इसलिए लग्न की अवधि कभी ज़्यादा और कभी कम होती है, अंडाकार है, समझ गए?
मतलब ये अंडाकार है।
तो इस वजह से लग्न की अवधि इक्वल नहीं होती। तो अब हमारे पास दो चीज़ हैं कि ये यंत्र वर्तमान समय, करंट टाइम, इस समय ये बता रहा है कि धनु लग्न लाइन पे शेर आ गई, धनु लग्न शुरू हो गया। तो पहली चीज़ तो हमें ये जानना है कि क्या धनु लग्न शुरू हो चुका या नहीं। कभी-कभी ये बीच में जो तार लटकी हुई है, देखो ये वायर है ना, तो ये तार अगर थोड़ी ढीली होगी या सही स्थिति में नहीं होगी तो ये थोड़ा फ़र्क पड़ जाएगा, क्योंकि ये फिक्स नहीं है। तो फिक्स इंस्ट्रूमेंट वो सामने बनाए हैं। तो ये जानने के लिए कि धनु लग्न शुरू हो गया या अभी नहीं हुआ, हम वहाँ चलेंगे और वहाँ जाके ये भी देखेंगे कि यदि धनु लग्न शुरू हो चुका है तो कितनी देर पहले शुरू हुआ।
और फिर उसके बाद धनु लग्न किस समय समाप्त हो रहा है, मकर लग्न कब शुरू होगा। तो जब हम वहाँ ये जान लेंगे कि धनु लग्न इतने मिनट पूर्व शुरू हुआ और इतने समय बाद समाप्त हो जाएगा, मकर लग्न शुरू हो जाएगा, तो हमें धनु लग्न की एक्चुअल अवधि मिल जाएगी। We can find out actual duration of the Sagittarius ascendant, what minutes before started and till what time more it is same Sagittarius ascendant, and what time going to be start Capricorn ascendant, then we can find out actual duration of the Sagittarius ascendant. All right?
लेकिन गतिविधि के बारे में बता दीजिए आप सूरज की।
आइए अब आप इस Jaiprakash Yantra में थोड़ा इधर देखिए आप, ये जो मैं पॉइंट कर रहा हूँ ये विषुवत रेखा है और यहाँ से ये आखिरी लाइन जो है ये मकर रेखा कहलाती है। इसकी दूरी विषुवत रेखा से साढ़े तेईस डिग्री दूर है। अब नीचे की ओर देखिए, विषुवत रेखा से ये अंतिम छोर ये कर्क रेखा, कर्क रेखा, और ये जो सेंटर देख रहे हैं, सेंटर पॉइंट मध्य बिंदु समव्रत लिखा हुआ, ये जयपुर है, इक्वेटर से सत्ताईस अंश दूर। अब आप देखो ये, ये जो जगह है जिसे हम भचक्र कहते हैं, जिसके अंदर बारह राशियां होती हैं, ठीक है ना, ज़ोडिएक सर्किल। तो यहाँ से पहली राशि इस जगह इतनी दूर है, दूसरी राशि यहाँ है, और दूसरी राशि से तीसरी राशि की दूरी देखिए आप, ये इसमें समझने की चीज़ है। इक्कीस मार्च को सूरज यहाँ आएगा तो इक्कीस अप्रैल को पहले महीने में ये छाया यहाँ पहुँच जाएगी इतनी दूर, तो ये लगभग साढ़े ग्यारह डिग्री हो गया डिस्टेंस। और इक्कीस अप्रैल से इक्कीस मई यहाँ इतना डिस्टेंस रहेगा, देखो, तो ये लगभग साढ़े नौ डिग्री का हो गया। और फिर यहाँ से देखो ये अंतिम जो है ये, ये बिल्कुल छोटा हो गया, साढ़े तीन डिग्री का डिस्टेंस है। तो इसका मतलब पहले महीने इक्कीस मार्च से, पहले महीने इक्कीस मार्च से इक्कीस अप्रैल तक इसकी गति इतनी तेज़ रहती है कि पृथ्वी लगभग ग्यारह डिग्री घूम जाती है एक महीने में, आगे बढ़ जाती है। तीन महीने में साढ़े तेईस डिग्री इसको जाना है और तीन महीने में साढ़े तेईस डिग्री बैक आना है। छः महीने उत्तरी गोलार्ध और फिर छः महीने दक्षिणी गोलार्ध, तो तीन महीने में दक्षिणी गोलार्ध में विषुवत रेखा से मकर रेखा तक जाना और मकर रेखा से वापस विषुवत रेखा तक आना। लेकिन पहले महीने लगभग साढ़े ग्यारह डिग्री ये क्रॉस कर जाएगा, इतना फास्ट।
देखो डिस्टेंस इक्वेटर से यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ, ये सेकंड स्टेप और ये थर्ड स्टेप, थर्ड मंथ। तो ये जो डिस्टेंस इनमें कम और ज़्यादा है, वो इसकी स्पीड कैसे चेंज होती है, जब जब सूर्य इसके छोर पर आएगा, जिसे हम ट्रॉपिक कहते हैं, ये इस प्रकार बना हुआ है, तो बीच में से ये चपटी हो गई और दोनों सिरों से बिल्कुल छोटी हो गई, तो ये सिरे इतने छोटे हो गए एक महीने के, और ये हिस्सा इतना बड़ा हो गया एक महीने का, तो इसलिए इसको इस ढंग से बनाया। अब दूसरी चीज़ आप ये जानना चाहते हैं कि यहाँ से इस समय एजीमुथ एंगल क्या है। देखिए ये पूरा जो ये गोलार्ध बना हुआ है, देखो ये पूरा गोला, ये पृथ्वी का जो अपनी धुरी पे एक भ्रमण होता है जिसे हम रोटेशन कहते हैं, 360 डिग्री का, ये लगभग 24 घंटे का होता है। वैसे ये अवधि 23 घंटे छप्पन मिनट 0.9 सेकंड रहती है, पूरे 24 घंटे नहीं होती। तो 12 बजे हर दिन सूरज जब मेरिडियन पे होगा, मध्याह्न जिसे हम कहते हैं, तो वो शेड इस लाइन पे होगी 12 बजे। और 12 बजे के बाद जैसे पृथ्वी पूरब की ओर पश्चिम से टर्न होगी और सूरज पश्चिम की ओर चेंज होता रहेगा, पृथ्वी इस प्रकार देखो वेस्ट से ईस्ट की ओर आएगी और सूरज ईस्ट से वेस्ट की ओर चेंज होगा ऐसे। तो यहाँ पर ये परछाई दोपहर 12 बजे इस सेंट्रल लाइन पे आके और यहाँ से इस तरफ धीरे धीरे चेंज होती रहेगी ऐसे, और 24 घंटे बाद ये पूरा एक रोटेशन, पूरा एक चक्कर लगा के फिर वहीं आ जाएगी। तो जैसे इस समय ये परछाई वहाँ है, दोपहर 12 बजे ये वहाँ आई, 0 डिग्री हुई, और ऊपर देखो ये नंबर लिखे हुए हैं 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, इस प्रकार 6-6 डिग्री की एक एजीमुथ लाइन है। यहाँ जब ये शेड पहुँचेगी तो ये हो जाएगी उस समय 90 डिग्री। 90 से पहले ये जो लाइन जा रही है देखो यहाँ से नीचे ऊपर, ये 80 डिग्री के करीब है, 75 डिग्री। तो हम कहेंगे right now sun is 75 degree west of the Jaipur, यानी मध्याह्न पश्चात इस समय सूरज लगभग जयपुर से 75 अंश पश्चिम की ओर सूरज चेंज हो गया, क्योंकि पृथ्वी अपनी धुरी पे एक रोटेशन में इस समय 75 अंश घूम चुकी, तो हम कहेंगे सूरज यहाँ से 75 अंश आगे नजर आ रहा है। इसे एजीमुथ कहते हैं, पास्ट मेरिडियन डिस्टेंस। तो अब हम देखने चल रहे हैं कि ये यंत्र अब छाया देखो काफ़ी आगे आ गई, इस धनु लग्न वाली लाइन से ये छाया काफ़ी आगे बढ़ गई, यहाँ पे थी क्रॉस पे, अब यहाँ आ गई। तो हम देखने चल रहे हैं कि धनु लग्न कितनी देर पहले शुरू हुआ। उसके लिए जो हम इसका लॉन्गिट्यूड एंगल देखते हैं, एक बार आप उसी पद्धति को दोबारा देख लो। मान लो इस यंत्र पे हम देखते हैं नीचे देखो एक लाइन हो गई, दिख गई? अब नीचे देखिए आप, एक लाइन हो गई ना। अब यहाँ देखो ये मेरी फिंगर वहाँ दिख रही है आप, और सूर्य इस समय कहाँ है, यहाँ से देखो ये, ये देखिए ये लाइन जो है ये विषुवत रेखा है। तेईस सितंबर को सूरज यहाँ आया। अब नीचे की ओर देखिए आप, मेरी फिंगर, दो फिंगर देखो, दोनों में फ़र्क नज़र आ रहा है, दोनों फिंगर के बीच में जो डिस्टेंस है। अब यहाँ ये इक्वेटर है और सूरज आज यहाँ आ चुका है, देखो ये इक्वेटर है और आज सूरज यहाँ आ चुका है इस जगह। तो ये जो है ये लाइन ज़ीरो है, ये 180 डिग्री हो गया, इक्यासी, बयासी, तिरासी, चौरासी, पिचासी। आज सूरज एक सौ पिचासी डिग्री लॉन्गिट्यूड एंगल बना रहा है, ठीक है। तो जो गणना हम 21 मार्च को ज़ीरो अंश से करते हैं, एक एक दिन में पृथ्वी एक एक अंश घूमती जाती है, जिसे हम कहते हैं रेवोल्यूशन। तो 21 मार्च को ज़ीरो अंश हुआ यहाँ से और 23 सितंबर को 180 हो गया और आज ये एक सौ पिचासी डिग्री कंप्लीट कर रहा है। तो अब हम वहाँ धनु राशि पे चल के देखेंगे। Jaiprakash Yantra बता रहा है अभी धनु लग्न, तो हम धनु राशि पे देखेंगे कि सूर्य एक सौ पिचासी डिग्री का एंगल वहाँ कब बना रहा था, कितनी देर पहले, समझ गया। तो हमें ये नोट करके रखना है, कॉपी दीजिए आप, कि आज सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो है आज के लिए वो है हमारा सूर्य का लॉन्गिट्यूड एंगल इस एक्लिप्टिक पे। 21 मार्च को सूर्य यहाँ आया और 23 सितंबर को यहाँ आया, ठीक है, और ये हो गया 180 डिग्री और आज सूरज यहाँ आ गया। तो अब हम कहेंगे today sun is 185 degree completing here, today right now sun is here, ठीक है, एक सौ पिचासी डिग्री। अब आइए आप चलिए धनु पे। ये है देखिए धनु राशि और ये इसका सिंबल। अब यहाँ देखिए आप, इस समय ये शेड यहाँ है और ये नंबर है 180 और हम वहाँ क्या कैलकुलेट करके आए हैं 185। तो जिस समय ये शेड 85 पे थी, ये 80, 81, 82, 83, 84, 85, जिस समय ये शेड यहाँ पहुँची धनु लग्न शुरू हुआ, ठीक है, इक्यासी, बयासी, तिरासी, चौरासी, पिचासी इस जगह। जब ये शेड इससे पीछे थी तब वृश्चिक लग्न था। तो ये कितनी डिग्री आगे बढ़ गई है अभी? Zero, one, two, three, four, four and half, साढ़े चार डिग्री, ठीक है, फोर पॉइंट हाफ प्लस साढ़े चार डिग्री। एक डिग्री जो है वो चार मिनट की है, ठीक है, साढ़े चार डिग्री अट्ठारह डिग्री अट्ठारह मिनट, समझे? अट्ठारह मिनट पहले वृश्चिक लग्न था, अब अट्ठारह मिनट हो चुके, ये लग्न शुरू है। अब हम चलते हैं मकर लग्न कब शुरू होगा,
और इस लग्न का दूरी कितना होगा ये भी बता
वहाँ से देखेंगे, मकर से। आइए, नहीं ये तो दो घंटे ही बताएगा ना,
इसका इससे पता नहीं चलेगा इसका कितना। अच्छा अच्छा
वो अगला कब शुरू हो रहा तब इसकी ड्यूरेशन खत्म हो गई अपने आप। इधर आ जाइए आप, इसीलिए वो ज़रूरी है।
अच्छा, ये सारा मतलब 120 डिग्री
हाँ, अब देखो हाफ डिग्री का तो वैसे अपने चलने में डिस्टेंस हो गया, तो अपन ये जो मान रहे थे फोर एंड हाफ, ये अपन फाइव मान लो। अब हम लोग इस समय मकर राशि पे खड़े हैं, इससे पहले हम धनु पे थे, और जब हम वहाँ धनु राशि पे गए तो वहाँ हमने देखा कि शेड जो थी वो एक सौ पिचासी से पाँच डिग्री क्रॉस कर चुकी थी, यानी पाँच डिग्री पहले धनु लग्न शुरू हुआ।
इसका फोटो भी
अब यहाँ पर हम देख रहे हैं ये शेड दो सौ दस पे है, और जब ये एक सौ पिचासी पे पहुँचेगी तो मकर लग्न शुरू हो जाएगा। वही हमें चाहिए आज एक सौ पिचासी। अब इस समय ये शेड यहाँ है और ये नंबर एक सौ अस्सी है, इक्यासी, बयासी, तिरासी, चौरासी, पिचासी। जब ये शेड यहाँ पहुँचेगी तो ये पूरा थर्टी डिग्री का है, डिग्री के बाद ये लग्न शुरू हो जाएगा, समझ गए? तो पाँच डिग्री वहाँ पूरी हो चुकी, पच्चीस डिग्री के बाद ये शुरू हो रहा है, तो ये पूरा तीस डिग्री रहा, यानी धनु लग्न जो है वो पूरे दो घंटे रहेगा, ठीक है।
दो घंटे
लेकिन जब आप मकर लग्न को देखेंगे तो मकर लग्न की अवधि दो घंटे नहीं है,
उसके लिए हमें कुंभ जाना पड़ेगा।
ये जब यहाँ शायद पूरी होगी तो कुंभ पे जाएंगे, समझ गया? ये है। और वैसे इससे हम अभी पता लगा सकते हैं,
इसका कितना ड्यूरेशन?
यहाँ पर शेड जो अभी दो सौ दस पे पहुँच रही है, ठीक है। अब आप कुंभ पे आ जाओ, देखो ये है मकर। अब एक मिनट कुंभ पे आ जाओ जल्दी से आप। अब यहाँ पे ये शेड लगभग दो सौ बयालीस पे है, समझे साहब, टू हंड्रेड फोर्टी टू पे है, और हमें किस पे चाहिए, वन हंड्रेड एटी फाइव पे, ठीक है। तो ये फोर्टी टू से एटी फाइव में ये वन एटी फाइव इसमें से माइनस कर लो आप, ठीक है। पंद्रह और बयालीस, चालीस, पैंतीस, सड़सठ डिग्री बाद, सड़सठ डिग्री के बाद ये लग्न शुरू हो जाएगा। और सड़सठ डिग्री आप मल्टीप्लाइज कर लो, एक डिग्री चार मिनट से, छः बारह चौबीस, दो सौ चालीस और अट्ठाईस, तीन घंटे, तीन सौ आठ, तीन सौ आठ के हो गए छः बारह चौबीस, छः पंजे तीस, पाँच घंटे आठ मिनट के बाद, समझ गए साहब। अब आप देखो धनु लग्न अभी चल रहा है वहाँ, और करीब 25 डिग्री धनु लग्न के रहेंगे, डेढ़ घंटा, डेढ़ घंटा अभी करीब धनु लग्न का रहेगा, फिर दो घंटे मकर लग्न के रहेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार साढ़े तीन घंटे होने चाहिए ना, और फिर दो घंटे साढ़े पाँच घंटे, लेकिन ये पाँच घंटे आठ मिनट के बाद ही ये शुरू हो जाएगा, तो इसका मतलब वो लग्न बाईस मिनट कम रह गया,
अच्छा अच्छा।
समझ गए? तो उसकी ड्यूरेशन लेस हो गई मकर लग्न।
मतलब वैसे ये छः घंटे के बाद शुरू होना चाहिए और ये बीस मिनट पहले ही शुरू हो
हाँ बिल्कुल, या ये अट्ठाईस बाईस मिनट पहले
बाईस मिनट पहले, यानी कि उसका जो लेंथ है वो कम है।
बिल्कुल। तो जिस प्रकार हमने जयप्रकाश यंत्र में देखा, राशियों की अवधि जो बताई है कि एक एक महीने में एक एक राशि बदल रही है, लेकिन उनका डिस्टेंस बीच में जो है वो कम और ज़्यादा है। इसी प्रकार इन राज लग्न में भी कोई लग्न बहुत लंबी अवधि का रहेगा और कोई लग्न दो घंटे से कम अवधि का रहेगा, इसलिए ये अलग से बारह यंत्र बनाने की आवश्यकता पड़ी, अदरवाइज इनकी आवश्यकता नहीं होती। अगर ये सभी लग्न समाप्त होते तो जयप्रकाश यंत्र ही इसके लिए बिल्कुल ठीक था, पर्याप्त था, उसी से सब पता कर सकते थे कि अभी ये धनु लग्न चल रहा है, दो घंटे बाद मकर लग्न हो जाएगा, फिर कुंभ हो जाएगा। चूँकि लग्न की अवधि इक्वल नहीं है, इस वजह से अलग से ये यंत्र बनाए गए हैं। तो वहाँ से हम ये देखें वर्तमान समय में कौन सा लग्न चल रहा है, फिर यहाँ आके उस लग्न को देखें कितनी देर पहले शुरू हुआ और कितनी अवधि और रहेगा, फिर दूसरा लग्न कब शुरू हो रहा है, तो उन दोनों के बीच की निश्चित दूरी वो हम यहाँ निकाल लेते हैं।
में लिखा है वो भी बता दीजिए कुछ सात आठ नौ ऐसे नीचे देवनागरी में लिखा।
हाँ, ये दोनों ही लिखे। शुरू में जब इसको बनाया गया था तब ये अंग्रेजी नहीं थी, ये देवनागरी में ही थे सारे नंबर, और बाद में जब इसका 1901 में इसका रेस्टोरेशन हुआ तो उस समय फिर इसको अंग्रेजी भाषा में भी सारे नंबर डाल दिए गए, उससे पहले ये अंग्रेजी में नहीं थे।
अच्छा।
चलिए साहब, ठीक है।